हाले व्रिवान, वेलकम डुलिसा स्कूकिन एंड बेकिंग क्लासे स्कोल काता, मैं शेफ लिसिया आज मैं आपको सिखाऊंगी रेस्टुरेंट स्टाइल में मूग दाल पराथा, ये प्रोटीन से बिलकुल भरपूर होता है और इसका जो टेक्निक आज मैं आपको कि न उसमें एकदम रेस्टुरेंट जैसा फिलिंग एंड टेस्ट आएगा, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं, पराथा के डो बनाने के लिए मैंने ले लिया है दो कप गेव का आटा, मतलब कि 400 गाम गेव का आटा ले लिया है, नमक ले लिया है, स्वाद अनुसार और इसमें जाएगा थोड़ा सा आजवाइन फ्लेवर के लिए, अब चाओ तो मैदे से भी बना सकते हो, और मैं इसमें डाल दिया ही हिंग फ्लेवर के लिए, हिंग डालने से ना बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है, मैं आज हिल्दी तरीके से सिखाऊंगी, इसलिए मैं इस जितना घी लगता है ना उतना घी नहीं लगेगा, बस फ्लेवर के लिए मैंने इसमें डाला है घी, अब सब इंग्रेश को एक साथ हाथों से आटा के साथ मिक्स कर लिजिए, अब इसमें धीरे धीरे नॉर्मल टेमपरेचर का पानी डाल देजिए, ये रूम टेमपरेचर का पानी है, एक साथ मद डालिएगा बहुत सारा पानी, धीरे धीरे डालते जाएए और एक हाथ से इसको ऐसे मसलते जाएए, तो ये अच्छे से प्रॉपर डो बनेगा, जैसे हम एवरी डे के लिए रोटी के लिए डो बनाते ना, सेम प्रोसेस से आपको डो बनाना पानी डालके आपको पहले एक सेमी सॉफ्ट डो बनाना पड़ेगा, बहुत ज्यादा नरम डो नहीं बनाना है, तो देखिए इसका कॉंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा रही हूँ, ये बहुत नरम डो नहीं है, मिडियम सॉफ्ट है, अब मैं इसको कवर करके रूम टेमपर मैं छोड़ दूँगी हाफ नर के लिए, तो ये और भी मॉइस्ट हो जाएगा, तो देखिए हाफ नर के बाद ये और भी मॉइस्ट हो चुका है, अब मैं इसको हाथों से फिर से इसको ऐसे करके स्मेश करूँगी, तो देखिए पहले से ये ज्यादा सॉफ्ट हो चुका ह आप इस डो से मैं सेम साइच का लोई कट कर लूँगी साइच आप क्यों पर डिपेंड करता है आप चाओ तो छोटा या तो मीडियाम साइच का बना सकते हो मैं मीडियाम साइच का बॉल कट कर रही हूँ तो मेरा जितना सा डो था ना उसमें मीडियाम साइच का पार्च बॉल इकुएली हो जाता है मैंने मीडियाम साइच का बॉल बना है इसमें पार्च अच्छे से बन जाता है बॉल कट करने के बाद जैसे मैं कर रहे हुना ऐसे हाथों से इसको अच्छे से स्मूथ कर लिजिए जैसे प्रोसेस से मैं कर रहे हुना सेम प्रोसेस से आपको भी फॉलो करके बनाना पड़ेगा तो देखिए एक एक लोई कितना स्मूथ बना है अब मैं इसको एक बोल के अंदर रखके फिर से मैं ढखके छोड़ दूँगी नहीं तो नहीं ये हार्ड हो जाएगा अब मैं मूंग दाल का स्टफिंग रेडी करूँगी तो उसके लिए मैंने एक काप मूंग दाल ले लिया है ये वजन में 200 ग्राम है अब इसको मैं medium to slow flame में भून लूँगी अच्छे से इसका color change नहीं करना है बस इसको अच्छे से भूनना पड़ेगा मेरा जितना quantity का दाल है न ये भूनने में 10 मिनिट लगा है मुझे medium to slow flame रखना है इसी condition में तो दाल अच्छे से भून चुका है अब मैं flame को बंद कर दिया है और normal temperature का पानी से इसको दो बार wash कर लीजिए तो दाल के अंदर में जो powder रहता है न वो निकल जाएगा तो दो बार मैंने दाल को wash कर लिया है अच्छे से अब एक cooker ले लीजिए और cooker के अंदर में दाल को डाल दीजिए और इसमें एक कप पानी डाल दीजिए मतलब के जितना समय ने डाल ले लिया था उतना ही पानी डालना है और इसमें थोड़ा समय नमक डाल दिया है नमक को अच्छे से mix कर लिजिए अब धकन लगा के full flame में मतलब के high flame में एक city लगा के इसको बंद कर दीजिए जब city अपने आप निकल जाएगा तब धकन को open किजिए तो देखिए तो देखिए डाल 80% तक फूक हो चुका है और यह नरम हो चुका है इसको full boil नहीं करना है देखिए मैं हाथों से इसको दिखा रही हूँ यह इतना सा नरम हो चुका है लेकिन पूरा एकदम इसको boil नहीं करना है अब मैं कड़ाई ले लूँगी कड़ाई में मैं थोड़ा सा घी डाल दिया है घी जब medium हीट हो जाएगा तब इसमें flavor के लिए थोड़ा सा हींग डाल दीजिए अद्रक को मैंने grate करके डाल दिया है अब flame को एकदम slow कर दीजिए और एक से देर मिनिट तक इसको भून लीजिए जब अद्रक के अंदर से कच्चापन चला जाएगा तब मैं इसमें डाल दूँगी boil किया हुआ दाल डाल को एकदम medium to slow flame में आपको continuously ऐसे करके cook करना पड़ेगा continuously इसको ऐसे चलाते जाएए अब मैं इसमें half cup जितना पानी डाल दूँगी अब इसमें add करना है roasted jeera powder roasted dhania powder healthy powder and red chili powder मैंने roasted dhania powder and jeera powder यूज किया है roasted masala डालने से ना flavor and taste अच्छा आता है अब भी ये roasted डालने का कोशिश कीजिए अगर आपको flame ज्यादा लगे मतलब कि कढ़ाई आपको ज्यादा गरम लगे ऐसा अगर आपको लगेगा तो flame को एकदम slow कर दीजिए तब तक डाल को cook करना पड़ेगा जब तक ये गाड़ा ना बन जाए तो देखिए cook करते करते डाल पहले से गाड़ा हो चुका है और इसका color भी थोड़ा सा change हो गया है अब मैं इसमें डाल दूँगी गरम मसाला पाउडर आमचूर पाउडर अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो आप चाठ मसाला या तो निम्बू का रस भी डाल सकते हो और इसमें थोड़ा सा sugar भी डाला है end में शुगर डालने सेना test बढ़ता है टेस्ट का balance होता है अब मैं थोड़ा सा इसमें डाल दिया है कसोडी मेथी कसोडी मेथी डालने से इसका flavor बहुत बढ़िया से आता है ये सब tips रेस्टोरेंट में follow करके बनाते हैं इसलिए रेस्टोरेंट का पराथा घर का पराथा से अलग होता है तो ये सब tips में आपके साथ अज शेयर कर दिया है तो ऐसे ही आप घर में भी बनाएगा तो आपका भी पराथा बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा ही बनेगा तो देखिए डाल अभी बिल्कुल कूक हो चुका है 100% लेकिन ये डाल बिल्कुल भी गला नहीं है अगर पूरा गल जाएगा ना डाल तो आपका टेस्ट अच्छा नहीं बनेगा पराथा का डाल अभी भी दिख रहा है देखिए एक एक दाना डाल का दिख रहा है अब मैं इससा एंड में एकदम डाल दूँगी धनिया फ्लेवर के लिए धनिया डाल के फ्लेम को बंद कर दीजी जब ऐसे गाड़ा हो जाएगा दाल तो फ्लेम को बंद करके इसको ठंडा कर लिजी रूम टेंपरिचर में या तो फैन के नीचे तो देखिए ठंडा होने के बाद ये एकदम डो फॉर्म में आ चुका है हमें ऐसा ही कॉंसिस्टेंसी चाहिए बिल्कुल भी गिला वाला स्टफिंग नहीं चलेगा तो पराठा अच्छा नहीं बनेगा अब मैं इस डाल के डो से बॉल बना लूँगी निम्बू के साइज से थोड़ा सा बड़ा बॉल मैंने कट कर लिया है तो ऐसे स्टफिंग का बॉल बना के आपको पहले रेडी करना पड़ेगा डाल का स्टफिंग का पहले से भी बना के फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हो तो आपका काम जल्दी बन जाएगा लेकिन आपको ध्यान में रखना है स्टेफिंग कभी भी गड़म नहीं होना चाहिए रूम टेमपरेजर का होना चाहिए स्टेफिंग तो देखे मैंने आटे का एक बॉल ले लिया है अब मैं थोड़ा सा आटा डस्टिंग कर लिया है अब इसको मैं हाथों से घुमा के कटोड़ी जैसा बना लूँगी साइड से पतला किजिए और मीडिल में इसको मोटा रखके आपको कटोड़ी जैसा बनाना पड़ेगा अब मैं डाल का जो स्टेफिंग का बॉल है उसको मीडिल में रख दीजिए और साइसे तो अच्छे से लॉक कर दीजिए तो ऐसे करके मैं सब लोई को रेडी कर लूँगी पराठा के लिए स्टफिंग डालने के बाद ऐसे करके हाथों से हलकाल का प्रेस कर दीजिए और थोड़ा सा इसमें आटा लगा के या आपको रोल करना पड़ेगा पहले हाथों से इसको चप्टा कर लिजिए तो अच्छे से पराठा बनेगा फटने का कोई चांस नहीं रहेगा थोड़ा सा आटा डास्टिंग कर लिजिए अब हलके हाथों से इसको रोल कर लिजिए तो देखिए बहुत प्रेशर देके इसको नहीं करना है मीडिल में हलकालका अब कोई डाल दिख रहा है स्टफिंग लेकिन यह फटा नहीं है ऐसा दिखेगा मीडिल से लेकिन एक भी पराथा नहीं फटेगा तो देखिए नौर्मल रोटी से मैं थोड़ा सा इसको मोटा करके बेल लिया है लेकिन बहुत मोटा करके नहीं बेलना है नॉर्मल रोटी से थोड़ा सा मैंने इसको मोटा रखा है तो ऐसे करके मैं सब पराठा पहले बना लूँगी तो और एक पराठा को मैं आपको दिखा रही हूँ सेम ब्रॉसेस फॉलो करके आपको एक एक पराठा बना के रेडी करके रखना है तो हमारे पास बहुत सारा ओनलाइन में बेकिंग का कुकिंग का वेज, नान वेज और स्वीट का क्लासेज है तो अगर आपको वो क्लास जोइन करना है तो मेरे से कंटाक कीजिए कोई भी ऑनलाइन क्लास जोइन करने के बाद, लाइफ टाइम के लिए वीडियो और रेसिपी दिया जाता है तो आप घर में बैट के वाल में कही से भी कभी भी हमारा कोई भी ऑनलाइन क्लास जोइन कर सकते हो और ऐसा ही restaurant जैसा खाना आप घर में बहुत ही आसानी से कम खर्च में बना सकते हो और खुद का food business भी start कर सकते हो Class के साथ साथ बहुत साथ business tips भी मैं share करती हूँ हर एक class में तो आपको आगे जाके business करने में कोई problem नहीं होगा कैसे आप घर में बैठ के भी business चला सकते हो या तो अगर आपको cafe है या तो restaurant है तो एक एक course करने के बाद वो सब business idea आपको मिल जाएगा कैसे food का shelf life बढ़ाना होता है कैसे उसको storing करना होता है कैसे restaurant में काम किया जाता है हर एक class में मैं packaging के साथ course का detail मैं सिखाती हूँ तो ऐसे करके हर एक पराठा को मैंने ready कर लिया है और एक plate के उपर मैं थुरा सा आटा डास्टिंग करके एक के उपर एक रखती गई हूँ और एक plate से इसको ढखके रख दीजिए देखिए ऐसे करके रखना है पहले सब पराठा को ready कर लिजिए तो ये देखिए एक एक पराठा के उपर में थुरा थुरा आटा डास्टिंग करके plate से धखके पहले ready करके रख दिया है अब मैं एक एक करके पराठा को सेकूंगी तो एक पैन ले लिजिए और पैन को एकदम high flame में आपको गड़म करना है जब पैन गड़म हो जाएगा तब एक पराठा को पैन के उपर रख दीजिए और साइट से इसको चम्मस से या तो ऐसे silicon brush के help से थुरा थुरा घी या तो oil डालते जाएगे जब एक साइट थुरा सा सेक जाएगा तो इसको पलड़ दीजिए आप silicon brush के help से उपर में फिर से मैं घी लगा लूँगी आप चाहो तो oil से भी कर सकते हो अगर आपको oil घी कुछ भी नहीं अच्छा लगता है तो आप इसको normal भी जैसे हम रोज रोटी सेकते न वैसे without घी और without टेल से भी इसको आप बना सकते हो normal रोटी की जैसा सेकते तो देखिए flame को आपको एकदम high में रखके करना पड़ेगा अगर इसको medium में या तो slow में रखोगे flame को तो पराठा सकत हो जाएगा इसको ना चमच से थोड़ा थोड़ा प्रेस करते जाए तो देखिए ये गुबड़ी के जैसा फूलेगा अब देख रहे हो ये फूल रहा है तो देखिए कितना अच्छे से ये फूल रहा है तो दोनों साइट से इसको पलट-पलट के आपको शेकना पड़ेगा तो अच्छे से दोनों साइट्स तन अंदर से या अच्छे से फ्राई होगा और यह पराथा फ्राई करने मेना बहुत ज़्यादा तेल या घी नहीं लगता है तो एक पराथा फ्राई होके रेडी हो चुका है अब मैं इसको साइड में डख देती हूँ और same process से मैं back to back हर एक पराठा को सेखती जाऊंगी flame एकदम high में ही है, high में रखके आपको back to back पराठा सेखना पड़ेगा तो मैंने और एक पराठा को डाल दिया है pan में और side से फिर से मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया है जब एक साइट थोड़ा सा सेख जाएगा ना तो इसको पलड दीजिए उपर में मैं फिर से इसमें घी लगा लूँगी घी से फ्राइ करने से ना फ्लेवर एंड फ्लेस्ट अच्छा आता है तो ऐसे थोड़ा थोड़ा घी लगाते जाएगा इसको सेखते जाएगे हाई फ्लेम में तो देखिए थोड़ा थोड़ा इसे चम्मस से ना प्रेस करने से देखिए फूल रहा है अब देख रहे हैं कितना अच्छे से ये फूल रहा है ये देखिए बहुत अच्छे से ये फूल रहा है और एक भी पराठा आपका फटेगा नहीं देखिए कितना अच्छे से ये फूल चुका है और अंदर तक अच्छे से ये सेख भी चुका है तो सब पराठा मेरा रेडी हो चुका है बहुत ही सॉफ्ट होता है और अंदर से corner to corner तक इसका stuffing से पुड़ा भड़ा है तो इसको घर में जरूर try कीजिएगा देखे कितना soft है ये इसको आप breakfast में खा सकते हो, lunch में खा सकते हो, dinner में खा सकते हो, टीफिन में डा सकते हो, office टीफिन या तो school टीफिन में भी इसको यूज कर सकते हो, या तो traveling में इसको साथ में लेके जा सकते हो, बहुत ही tasty and healthy होता है ये पड़ाठा, तो देखिए stuffing अंदर में कितना भड़ा हुआ है, वीडियो को अच्छा लगे तो share किजी और subscribe करना मत भूलेगा, आज के लिए इतना ही, bye bye and take care.